वालेकुम guys, welcome back to my channel. Guys, कल मुझे एक फ्रेंड ने मैसेज करी थी, एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज करी थी कि सर मैं रेगुलर जिम जाता हूँ, रेगुलर जो ये खासकर बाइसप बाइसप जो लाइव बाइसप लवर्स हैं उनके लिए ये वीडियो है, जो ज़्यादा अपना टाइम Biceps पे मारते हैं या वर्कआउट ज़्यादा Biceps को ज़्यादा ट्रेन करते हैं, उनके लिए खासकर ये वीडियो है। गाइस, एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था कि सर मैं रेगुलर जिम जाता हूँ, रेगुलर मैं Biceps को ट्रेन करता हूँ, बट मेरा बाइसप क्यों नहीं बढ़ रहा है। मैं दो साल से रेगुलरली अपने Biceps को ट्रेन करता हूँ, एक दिन भी मैंने स्किप नहीं किया, हर दिन मैं Biceps को ट्रेन करता हूँ, बट मेरा बाइसप ग्रो क्यों नहीं हो रहा है। तो मैंने सोचा कि शायद आप भी उनमें से होंगे, तो ये जो इसके पीछे जो रीज़न है वो मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली होता क्या है। देखिए, हार्ड वर्क हर इंसान करता है। अगर हार्ड वर्क करने से आपकी मसल डेवलप होते तो आप देख सकते हैं कि जो लेबर लोग हैं जो कि बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं, जो कि दिन भर हर दिन वो आ, काम करते हैं और वो भी बहुत ख़तरनाक काम, तो आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि उनका जो बाइसप है, उनका जो बॉडी है वो कितना डेवलप हो चुका होता अगर हार्ड वर्क करने से आपकी बॉडी बनती। गाइस, इसमें थोड़ा दिमाग भी लगता है और इसमें थोड़े पेशेंस भी लगते हैं, ये चीज़ तो है। बट आपका क्या है कि अगर आप रेगुलर रेगुलर किसी भी बॉडी पार्ट को ट्रेन कर रहे हैं तो that means कि आप उसको टॉर्चर कर रहे हैं। बट अगर आपका न्यूट्रिशन सही नहीं है, आपका जो प्री यानी कि पोस्ट वर्कआउट मील यानी आपका जो रिकवरी फूड है वो सही नहीं है, आप रिकवरी के लिए बॉडी को टाइम नहीं देते, तो ये तीन चीज़ें हैं, एक आपका न्यूट्रिशन, एक रिकवरी फूड एंड एक आपका जो रिकवरी टाइम। अगर ये तीन चीज़ें आप अपनी बॉडी को नहीं दे पा रहे हैं तो आपका जो मसल है वो कभी डेवलप नहीं होगा। थोड़ा साइंस पे ध्यान दो, थोड़ा साइंस जो चीज़ें हमें सिखा रहे हैं उन सब चीज़ों पे थोड़ा फोकस करो। देखिए, जब आप मसल को ब्रेक करते हैं, इसके पीछे जो साइंस है वो मैं आपको बता दूं। जब आप मसल को ब्रेक करते हैं तो मसल वेयर एंड टेयर हो जाता है, मसल ब्रेक होता है, ठीक है। आप कितना भी वर्कआउट कर लो, अब आपने अपनी बॉडी को उतना अच्छा न्यूट्रिशन भी नहीं दिया जितनी आपकी ज़रूरत थी आपकी बॉडी को, वो भी आपने नहीं दिया, और ऊपर से आपने रिकवरी का जो टाइम है वो भी नहीं दिया, यानी आपने अगले दिन फिर से Biceps मारे और वो भी तगड़े वाले। तो आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि रोज़ आप अपने बाइसप को ट्रेन कर रहे हैं, मसल को आप ब्रेक तो कर रहे हैं बट मसल को रिकवरी के लिए आप टाइम नहीं देते, तो कैसे डेवलप होगा। सिंपली सोचने वाली बात है। आप देख सकते हैं कि जो लेबर हैं जो दिन भर काम करते हैं, हर दिन उनकी जो बाजू हैं वो इन्वॉल्व होती हैं वर्क में, तो it means अगर ज़्यादा वर्कआउट करने से आपकी बॉडी बनती है, आपका बाइसप डेवलप होता, तो उनका बाइसप कैसा होना चाहिए आप इमेजिन कर सकते हैं।
बट उनका होता नहीं है। Instead of gaining muscle mass आप लूज करते हैं, यानी कि आप अपनी मसल मास को लूज करते हैं, आप अपने मसल को लूज करते हैं जब आप रेगुलर ट्रेन करते हैं किसी भी बॉडी पार्ट को। सो आप समझने की कोशिश करें, आप समझदार हैं, आप साइंस पढ़े होंगे तो समझने की कोशिश करें कि आपकी जो बॉडी है उसको रिकवरी के लिए टाइम चाहिए होता है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि जो बड़े-बड़े बॉडी बिल्डर हैं वो वर्कआउट के दौरान बी सी डबल ए या जो आफ्टर वर्कआउट ग्लूटामिन क्यों इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो चार घंटे वर्कआउट करते हैं, तो चार घंटे वर्कआउट करने के बाद बॉडी को रिकवरी के लिए बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए। अब उनके पास उतना टाइम नहीं होता है तो वो बी सी डबल ए का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि बी सी डबल ए उनको हेल्प देता है ड्यूरिंग वर्कआउट ही उनकी जो रिकवरी है वो प्रोसेस शुरू होती है। तो आप बिगनर हैं, आप नेचुरल हैं, तो आप अपनी बॉडी को टाइम दे, रिकवरी के लिए टाइम दे और आपकी बॉडी आपको अच्छा रिजल्ट डेफिनेटली देगी। एक एक पार्ट को ट्रेन करें, शेड्यूल बनाए, वर्कआउट शेड्यूल बनाइए कि हफ्ते में चार दिन आप पाँच दिन जिम जाते हैं तो एक बॉडी पार्ट को ट्रेन करके उसको अगले दो दिन रेस्ट पर लगाए। जब वो रेस्ट पर रहेगा तो रिकवरी करेगा, अच्छे से रिकवरी करेगा। तो एक बार आप इस चीज़ को मान लीजिए, एक चीज़ को आप फॉलो करें, आप किसी भी पार्ट को ट्रेन करके उसको एक दो दिन रेस्ट दे, फिर देख लीजिए आपका रिजल्ट कैसा आएगा। थोड़ा बहुत समझदार बने, थोड़ा बहुत समझदार बने। ऐसा नहीं है कि ये दो दिन का काम नहीं है, इसमें पेशेंस लगते हैं, इसमें टाइम लगता है, बट अगर आप एफिशिएंटली वर्क करोगे तो रिजल्ट ज़्यादा बेहतर आएगा। So guys, I hope you like my video. If you like this video, do follow my me on Facebook and do not forget to subscribe my channel on YouTube, Burn to Earn Fitness. Thank you.